चक्रवात गुलाप का प्रभाव देखने को मिला है नवरंगपुर जिला के पापड़ा हांडी ब्लॉक इलाके में तूफान के कारे 350 से जादा एकर मक्के की फसल अमल होता दो पैसे फायदे होते कितने ही खुशते किसान और उनके परिवार के लोग अचानक गुलाब आकर सब उजार दिया आज SRC की तरफ से नवरंगपुर जिले को पहले से चक्रवात की सूचना दे का सतक रहने के लिए जिला प्रशाशन को निर्देश तिये जाने के बाद जिला प्रशाशन की तरफ से सबीपरकार की सतर्कता अवलंब करके सबी प्रकार की समस्या मुकावला करने की प्रस्तुती कीए थे जिला प्रशाशन लेके चक्रवात की प्रकॉप से कमजोर होने के कारण नवरंग पुर जिला के कुछ-कुछ जगों पर बारिष के साथ हवा चल रही ते कल रात और आज भोर के समय पापड़ा हांडी ब्लॉक के बिविने लाकों में जोरो की हवा के साथ बारिश होने के कामरा हंडी कुछा आदी गाओं के अनुमानिक 350 एकड़ से भी जादा मक्के की फसल नस्ट होने की शिकायत किसानों ने की उनके कहने के अनुसार मक्के का फसल फिलाल अंतिम परियाय में था और एक महिना या 45 दिन इस्ट हो गई अब करजा कैसे चुकाएंगे उस बारे में चिंतित बैठे हैं इलाके की किसान इस सिल्सले में किसी सूचन नह नहोंका होने का पता चला है उधर नवरंगव जिले में कुछ नुकसान नहों neue की सूचना SRC ने दिया है। कितना नुक्सान हुआ है उसका आकलन कियाद ठके किसानों ने दावा किया। कितना नुक्सान नुक्सान हुआ है। कितना नुक्सान नुक्सान हुआ है। कितना नुक्सान हुआ है। कितना नुक्सान हुआ है। कितना नुक्सान हुआ है। कितना नुक्सान हुआ है।